Hello everyone, welcome to Perfection IAS। और हमारा जो 70th BPSC का 100 डेज 100 Article वाला सीरीज़ है, हम फिर आज आपके साथ जुड़ रहे हैं। और स्टेट्स में आगे बढ़ते हुए हमने सीओएम का डिस्कशन कर लिया, एडवोकेट जनरल का कर लिया। अब स्टेट लेजिस्लेचर के डिस्कशन पे आते हैं। और स्टेट लेजिस्लेचर की जब डिस्कशन की बात करेंगे तो इसमें जो सेकेंड हाउस है यानी कि एसएलसी की हम बात करें तो पहले थोड़ा सा एसएलसी की यानी आज के जो टॉपिक है उस पर आने से पहले एक कॉम्पोजिशन एस्पेक्ट समझ लेते हैं। सो Article 168 कहता है कि स्टेट का जो लेजिस्लेचर है it can be unicameral और बाईकैमरल, यूनिकैमरल और बाईकैमरल, that means कि Constitution ने यूनियन जैसा स्टेट्स में बाईकैमरलिज्म को कंपलसरी नहीं रखा। तो यूनिकैमरल अगर होगा तो गवर्नर के साथ साथ एक लोअर हाउस बस होगा एसएलए, State Legislative असेंबली, और अगर बाईकैमरल है तो गवर्नर के साथ SLA plus State Legislative Council SLC दोनों रहेगा। और अभी के समय में केवल 6 राज्यों में एसएलसी है। बिहार, यूपी बॉर्डरिंग स्टेट से याद करने की कोशिश करेंगे, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटका, महाराष्ट्र। तो ये 6 स्टेट्स में ही केवल बाईकैमरलिज्म यानी एसएलसी है। अब उसी कॉन्टेक्स्ट में जो हमारा आज का डिस्कशन होगा that will be with respect to Article 169 कि अगर किसी राज्य में एसएलसी को बनाना है, यानी कि बाकी जो 22 राज्य हैं वहाँ पे, या इन 6 राज्य में से एसएलसी को हटाना है तो उसका क्या तरीका होगा, ये हमारा Article 169 में दिया हुआ है। इसको एक फ्लो चार्ट के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं क्या प्रोसीजर है। सो Article 169 ये कहता है कि एक रिजॉल्यूशन, एक रिजॉल्यूशन कहाँ पर आ सकता है, केवल इन एसएलए यानी कि उस स्टेट के लेजिस्लेटिव असेंबली में एक रिजॉल्यूशन लाया जाएगा। क्या चीज़ के लिए? Creation या Abolition of SLC. So SLC को बनाने के लिए, जैसे मान लो झारखंड में एसएलसी को बनाना है तो झारखंड का विधानसभा एक प्रस्ताव अपने यहाँ पे लाएगा Creation के लिए। बिहार को एसएलसी हटाना है तो वो Abolition का रेजोल्यूशन लाएगा एसएलए के अंदर अपने। एसएलए में जब ये पेश हो जाएगा प्रस्ताव तो इस प्रस्ताव को पास करना होगा। So it needs to be passed by special majority, और दो तरह का कंडीशन वाला, 2/3 present and voting also greater than 50% of total strength. इस स्पेशल मेजॉरिटी से विधानसभा को उस स्टेट के जो है पहले पास करना पड़ेगा। पास होने के बाद ये प्रस्ताव जो है पार्लियामेंट के पास जाता है। कहाँ पे जाता है? पार्लियामेंट के पास। सो ये प्रस्ताव कहाँ जाएगा? पार्लियामेंट के पास, स्टेट लेजिस्लेचर असेंबली से पास होने के बाद। लेकिन this resolution is not binding on parliament. जैसे एग्जांपल वेस्ट बंगाल में जब लास्ट ईयर ममता बनर्जी इलेक्शन हार गई थी तो उनको चूँकि सीएम बने रहने के लिए छः महीने से ज़्यादा समय, छः महीने तक तो रह सकती थी, बट छः महीने से ज़्यादा कंटिन्यू करने के लिए उनको मेंबरशिप चाहिए था। वहाँ एक ही हाउस है एसएलए, तो डायरेक्ट इलेक्शन से ही मिल पाता। अब यहाँ पर उन्होंने एक रिजोल्यूशन पास करवाया एसएलए में कि वहाँ विधान परिषद बनाया जाए, लेकिन वो रिजोल्यूशन बाइंडिंग नहीं था कि होता है किसके ऊपर, पार्लियामेंट के ऊपर, इसलिए अभी तक पार्लियामेंट ने नहीं बनाया। उड़ीसा, केरला, तमिलनाडु, इन सब ने State Legislative Council को बनाने के लिए रिजोल्यूशन पास कर रखा है, लेकिन फाइनल अथॉरिटी कौन लेगा? Parliament. So parliament will have final authority to create या एबॉलिश एसएलसी, और वो ये काम करेगा बाय एन एक्ट, यानी एक्ट मतलब कौन सा मेजॉरिटी? सिंपल मेजॉरिटी। तो ये ध्यान रखना है। क्वेश्चन अगर आपसे ये पूछ रहा है कि State Legislative Council is created by, तो act of parliament, simple majority of parliament, ये दोनों पॉइंट ध्यान रखेंगे। स्पेशल मेजॉरिटी ऑफ एसएलए से ये एक प्रस्ताव पास हो रहा है कि बनाया जाए, बनाने के लिए जो तरीका है वो बनाने का पावर केवल और केवल पार्लियामेंट के पास है, और वो इस चीज़ को एक नॉर्मल कानून यानी एक्ट के द्वारा करता है जो किससे पास होगा? सिंपल मेजॉरिटी से। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान से समझना होगा कि यहाँ पर जब भी एसएलसी के Creation की बात होगी तो <coughs> इनिशिएशन जो है, मतलब आप ऐसे समझ सकते हो कि ये इकलौता, सो द Creation और Abolition of SLC is the only you can say provision which requires the consent of both union as well as state. कोई अकेला चाहकर ये चेंज नहीं कर पाएगा। पार्लियामेंट तब तक नहीं बना सकता जब तक एसएलए प्रस्ताव नहीं पास करे, और एसएलए प्रस्ताव पास कर भी दिया तो पार्लियामेंट जब तक नहीं चाहेगा वो बनेगा नहीं। तो ये हमेशा ध्यान रखना है। ये हमारा Creation या Abolition था किस चीज़ का? एसएलसी का। अब मान लीजिए कल को झारखंड में एसएलसी बना, तो आप जानते हो कि एसएलसी जैसे बन जाएगा तो Article 168 में जहाँ पर बाइक बात की गई है Constitution of State Legislature का, वहाँ छः की जगह सातवां स्टेट ऐड होगा झारखंड, तो संविधान में तो बदलाव हुआ। लेकिन वही क्लैरिफिकेशन यहाँ दिया हुआ है कि जब भी कोई कानून लाकर ऐसा क्रिएट या अबॉलिश किया जाएगा तो वो अमेंडमेंट नहीं माना जाएगा 368 के लिए। ये आप जानते हो कि फ्लेक्सिबिलिटी और रिजिडिटी दोनों दिखता है हमारे देश में, तो ये एक फ्लेक्सिबल प्रोविज़न का एग्जांपल है कि चेंजेस तो हो रहे हैं संविधान में, लेकिन ये 368 के अंदर नहीं माना जाएगा क्योंकि ये सिंपल मेजॉरिटी से किया गया है। ठीक है, तो ये हमारा था Creation या Abolition ऑफ एसएलसी। अगले Article में हम एसएलसी के कॉम्पोजिशन को पढ़ेंगे कि इसमें इलेक्शंस कितना स्ट्रेंथ होगा, इलेक्शन का तरीका क्या रहेगा, कितने मेंबर्स नॉमिनेट होंगे, ये सारा कुछ हम लोग उसमें देखेंगे। ठीक है, थैंक यू सो मच।